हेलो फ्रेंड्स, आज से हम नेक्स्ट टॉपिक स्टार्ट करेंगे और इम्पोर्टेंट टॉपिक है। आप सबने ध्यान रखना है कि 120 क्वेश्चंस में से अप्रॉक्सीमेटली जो 60 क्वेश्चंस होंगे वो आपके एमएस ऑफिस से आएंगे। सो, जो हम नेक्स्ट टॉपिक स्टार्ट करेंगे that is MS Office. MS Office basically क्या है कि एमएस ऑफिस 2003 भी हम लोग पहले यूज़ करते थे। जो रिसेंटली सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाता है वो है एमएस ऑफिस 2007, क्लियर। और उसके बाद भी कई एमएस ऑफिस के वर्जन्स मार्केट में अवेलेबल हैं। जो latest version MS Office का मार्केट में अवेलेबल है that is 2019, और उसके बाद जल्द ही 2022 भी मार्केट में लॉन्च होने वाला है। बट अगर आपसे पूछा जाए कि लेटेस्ट वर्जन कौन है तो वो लेटेस्ट जो सबसे लेटेस्ट वर्जन एमएस ऑफिस का है that is two zero one nine, that is 2019 वाला वर्जन जो है वो सबसे लेटेस्ट वाला है। बट जो मोस्टली यूज़ किया जाता है वो कौन यूज़ किया जाता है, 2007 को हम लोग मोस्टली यूज़ करते हैं। आज मैं आपको बताऊंगा कि इसको अगर हमें ओपन करना हो, एमएस ऑफिस को अगर हमें ओपन करना हो तो क्या डिफरेंट डिफरेंट वेज होते हैं। और मेनली एमएस ऑफिस क्या है, एमएस ऑफिस एक सॉफ्टवेयर का पैकेज है जिसको किस कंपनी ने बनाया है, Microsoft Office, sorry Microsoft company ने उसको डेवलप किया है एमएस ऑफिस को। और एमएस ऑफिस में आगे जाके अदर एप्लीकेशंस हमारे पास होती हैं। So basically MS Office कुछ भी नहीं है, एमएस ऑफिस एक पैकेज है जिसमें मल्टीपल सॉफ्टवेयर्स जो हैं वो अवेलेबल होते हैं हमारे पास, अगर हमने उनका यूज़ करना हो तो। अगर देखने हो तो आप क्या करिए, स्टार्ट बटन पे क्लिक करो। स्टार्ट बटन पे क्लिक करने के बाद ऑल प्रोग्राम्स में जाओ एंड यहाँ पे क्लिक करने के बाद आप माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस पे क्लिक कर दो। देखिए, सो माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे यहाँ पे मल्टीपल एप्लीकेशंस खुल जाती हैं, जिसमें सबसे फर्स्ट लिखा हुआ है माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस असेस 2007। ये एप्लीकेशन है डेटाबेस क्रिएट करने के लिए। माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस एक्सेल 2007, इसमें हम जनरली वर्कशीट्स क्रिएट करते हैं, कैलकुलेशंस क्रिएट करते हैं। माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस ग्रूव 2007, इसमें हम फाइल्स को जो है वो शेयर कर सकते हैं, बट मोस्टली इसको यूज़ नहीं किया जाता है। बट फिर भी ध्यान रखना है कि माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस का जो कंपोनेंट है वो ग्रूव भी होता है। कई बार ऐसा क्वेश्चन पूछ लेते हैं कि इनमें से आपको कोई ऐसी ऑप्शन दे देंगे जो एप्लीकेशन माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस का एप्लीकेशन नहीं होगा, तो आपको एटलीस्ट इतना पता हो कि माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस के कौन कौन से एप्लीकेशंस होते हैं। सो वो हैं असेस, एक्सेल, ग्रूव, इन्फोपाथ भी इसका एप्लीकेशन है, वन नोट two thousand two thousand seven भी इसका एप्लीकेशन है। आउटलुक हम मोस्टली यूज़ करते हैं कई बार ईमेल करने के लिए, डायरेक्टली अगर ईमेल सेंड करना हो सो आउटलुक को यूज़ किया जाता है, बट इस केस में हमें आउटलुक को जो है वो कॉन्फ़िगर करना पड़ता है। नेक्स्ट है पावर पॉइंट। पावर पॉइंट हम प्रेजेंटेशंस के यूज प्रेजेंटेशंस क्रिएट करने के लिए यूज़ करते हैं। नेक्स्ट है पब्लिशर्स, कि किसी पर्टिकुलर एप्लीकेशन को या फाइल को क्रिएट करने के बाद उसको जब फाइनली पब्लिश करना हो तो हम पब्लिशर 2007 का यूज़ करते हैं। नेक्स्ट जो सबसे इंपॉर्टेंट माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस वर्ड 2007।
क्लियर। सो ये कुछ कंपोनेंट्स हैं माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस के, तो आपने ध्यान रखना है माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस डिफरेंट चीज़ है। माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस क्या है, एक पैकेज है जिसमें मल्टीपल एप्लीकेशंस जो है वो आपको प्रोवाइड की जाती हैं, जिसमें से कुछ ये एप्लीकेशंस मैंने आपको बताई। कितनी है टोटल, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ एप्लीकेशंस हैं। इन नौ एप्लीकेशंस में मोस्टली जो हम लोग यूज़ करते हैं वो पांच यूज़ करते हैं, एक असेस, एक एक्सेल, एक पावर पॉइंट, नेक्स्ट वर्ड और एक जो लास्ट में that is outlook. तो मोस्टली हम लोग जो है वो पांच एप्लीकेशंस को यूज़ करते हैं। आज हम स्टार्ट करेंगे MS Word। तो MS Word का मैं आपको इंट्रोडक्शन दूंगा। ध्यान रखना है MS Word 2007 जो है वो हम लोग यूज़ कर रहे हैं। कौन सा वर्जन यूज़ कर रहे हैं, 2007। और आपको भी जो पेपर में क्वेश्चन आएंगे वो सारे के सारे क्वेश्चन जो हैं वो अकॉर्डिंग टू टू थाउजेंड सेवन के अकॉर्डिंग ही आपको पेपर में क्वेश्चन पूछे जाएंगे। एंड एक चीज़ आपने काइंडली नोट कर लेनी है कि आपको मैक्सिमम क्वेश्चंस जो हैं वो कहाँ से आएंगे। मैक्सिमम क्वेश्चन जो हैं वो आपको M S Word, M S Excel, PowerPoint, M S Access, M S DOS, ये कुछ पांच टॉपिक्स हैं। इनमें से आपको कम से कम 50% क्वेश्चंस कंप्यूटर के जो है वो यहीं से ही मिलेंगे। तो इन टॉपिक्स को जितना हो सके प्रैक्टिकली आपने करना है और जैसे जैसे मैं आपको करवाऊँगा वो सारी चीज़ें जो है वो आपने नोट कर लेनी है। सो सबसे पहला काम ये है कि MS Word को अगर हमने ओपन करना हो तो हम कैसे कैसे MS Word जो ओपन कर सकते हैं। एक ऑप्शन तो आपके पास क्या है कि आप ऑल प्रोग्राम्स पे क्लिक करो। ऑल प्रोग्राम्स पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे, नेक्स्ट आप जाइए माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस पे। माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस पे क्लिक करने के बाद आप MS Word जो है वो आप ओपन कर दीजिए, तो ये MS Word open हो जाता है। दूसरा वे क्या है, आप डायरेक्ट कमांड के साथ भी ओपन कर सकते हैं। तो कमांड के लिए आपको क्या लिखना पड़ेगा, वर्ड लिखो आप, ये वर्ड लिख दिया, ठीक है। तो जैसे आप वर्ड लिखेंगे यहाँ पे by default MS Word आ जाएगा और उस पर आप क्लिक कर सकते हैं। ये तीसरा दूसरा वे है ये MS Word को ओपन करने का। क्या जा क्या करना है आपने, स्टार्ट में जाके रन कमांड पे आइए और रन कमांड पे आप वर्ड लिख दो, ठीक है। तो ऐसे भी आपका जो MS Word है डायरेक्टली ओपन हो जाता है। और दूसरी जो दूसरा वे है that is आप क्या करिए, यहाँ पे आइए और सबसे पहले आप रन लिखो। जैसे आप रन लिखेंगे, रन में जाने के बाद यहाँ पे आपको विन वर्ड लिखना है जो बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे लिखा आ रहा है, क्लियर। तो कई बार जो मेन फाइल होती है MS Word को रन करने के लिए, उस फाइल का नाम भी क्या होता है, win word dot E X C, ठीक। तो ई एक्स सी अगर आप लिखना चाहते हैं तो लिख दो, अदरवाइज़ आप डायरेक्टली विन वर्ड लिखेंगे रन में जाके तो भी आपका MS Word जो है वो डायरेक्टली ओपन हो जाता है। तो ऐसे क्वेश्चंस भी पूछ लेते हैं कि कौन सी कमांड के साथ आप डायरेक्टली MS Word को ओपन कर सकते हैं, तो वो कौन सी कमांड होती है, ध्यान रखना है आपने विन वर्ड। तो थ्री डिफरेंट वेज मैंने आपको बताए MS Word को ओपन करने के लिए।
एक तो डायरेक्टली आप ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस के साथ ऑल प्रोग्राम्स में जाके ओपन कर लो। दूसरा मैंने आपको बताया कि आप वर्ड लिख दो तब भी ओपन हो जाता है। तीसरा मैंने आपको बताया कि रन कमांड में जाके you have to type W I N W O R D that is win word. तो ऐसे हम एम एस वर्ड जो है वो ओपन कर सकते हैं। इस लेक्चर में मैंने सिर्फ आपको बेसिकली एम एस वर्ड का एक ओवरव्यू देना है, कौन सी चीज़ कहाँ पे होती है, कितने इसके टैब्स होते हैं, क्या क्या चीज़ें जो है वो आपको पूछी जा सकती हैं, उसको फिर फर्दर इन्हेंस हम जो है वो नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे। क्लियर जी। अब देखिए अब नेक्स्ट कि ये एम एम एस वर्ड की जो विंडो मेन ओपन होती है वो ओपन होगी। यहाँ पे जो ये वाइट स्पेस आपको दिख रहा है इसको हम बोलते हैं वर्क स्पेस, क्लियर, या फिर वर्क एरिया भी बोला जाता है जहाँ पे हमें काम करना होता है। ये जो बार है इस बार को हम बोलते हैं वर्टिकल बार। जो बॉटम में बार आएगी जब हम ज़्यादा कंटेंट लिखेंगे तो सिमिलर जैसे ही ये वर्टिकल बार आ रही है ऐसे ही एक बार यहाँ पे आएगी और उसको हम क्या बोलते हैं, हॉरिजॉन्टल बार। क्लियर। दूसरी जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ वो ये है कि जब हम MS Word 2000 use करते थे तो वहाँ पे हमारे पास ये रिबन की ऑप्शन नहीं होती थी जो हमें यहाँ पे मिलती है। तो रिबन बेसिकली क्या है, ये जो सबसे ऊपर वाली बार है जहाँ पे ये देखिए हमारी फाइल का नाम आ रहा है, बाय डिफ़ॉल्ट इस फाइल का नाम क्या है, डॉक्यूमेंट 4, और इसका एक्सटेंशन क्या होगा यहाँ पे डॉट डी ओ सी एक्स, क्योंकि हम 2007 यूज़ कर रहे हैं। अगर हम यहाँ पे 2003 वर्ड यूज़ करें तो उस केस में एक्सटेंशन जो है वो document four dot D O C हो जाएगा। क्लियर, ये भी आपने ध्यान रखना है। अगर आप चेक करना चाहते हो तो मैं यहाँ पे आता हूँ, देखिए इस फाइल का एक्सटेंशन देखते हैं, हम प्रॉपर्टीज़ में जाएंगे। प्रॉपर्टीज़ में जैसे मैं गया तो Microsoft Word document dot D O C X आ रहा है, क्योंकि ये फाइल जो है वो 2007 में बन रही है, MS Word 2007 में बन रही है। अगर आप इसी फाइल को अगर आप, आप 3 में बनाना चाहते हैं तो 3 में बनाने के लिए इसका एक्सटेंशन आपको क्या करना पड़ेगा, dot D O C, clear, X जो है वो वहाँ से हट जाएगा। सो उसके लिए आप फाइल में जाके सेव एज भी कर सकते हैं। जो दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ जो मैं आपको बता रहा हूँ that is M S Word का कंसेप्ट जो है वो आपने ध्यान रखना है कि क्या है। एम एस वर्ड 2007 में मेनली जो विंडो स्क्रीन डिवाइड की हुई है वो रिबन में डिवाइड की है। जो सबसे टॉप वाली बार है उसको हम बोलते हैं टाइटल बार। इसके जो नीचे का कंसेप्ट है सारा का सारा, इस बार से नीचे जितना भी सारा ये है, ये वाली बार, ये नीचे फॉर्मेटिंग टूल बार है, इस सारी बार्स को हम बेसिकली क्या बोलते हैं, एक इकट्ठा वर्ड दिया जाता है that is ribbon. तो रिबन आपने ध्यान रखना है। रिबन में मेनली तीन चीज़ें आती हैं। एक आपका ऑफिस का बटन जो ये वाला है, जैसे आप क्लिक करेंगे तो ये भी रिबन का ही पार्ट होता है। दूसरा यहाँ से क्विक एक्सेस टूल बार, ये भी रिबन का पार्ट है। यहाँ पे बाय डिफ़ॉल्ट आपके पास ये कुछ ऑप्शंस दिख रही हैं, अगर आपको इनको आपको इनको कम ज़्यादा करना है तो आप कर सकते हैं। आप राइट क्लिक करो, यहाँ पे आप कस्टमाइज़ कर दीजिए। कस्टमाइज़ में देखिए क्या आ रहा है, यहाँ पे सेव, अंडू है, रीडू है। क्लियर। मैं अगर यहाँ पे न्यू की ऑप्शन भी रखना चाहता हूँ तो मैं न्यू भी रख सकता हूँ, तो वो भी कस्टमाइज़ होगी। सो जो किसी को हटाना चाहते हैं तो आप सेव यहाँ से हटाना चाहते हैं तो सेव यहाँ से हट जाएगा। क्लियर। सो रिबन रिबन का जो कंसेप्ट है, ये जो पेज से ऊपर वाली वर्क एरिया से ऊपर आपको दिख रहा है, यहाँ से टाइटल वर्क एरिया से ऊपर और टाइटल बार से नीचे, ये जितना भी आपको कंटेंट दिख रहा है ये सारा का सारा क्या है, रिबन। और रिबन का कंसेप्ट जो है वो MS Word 2007 में ही आया है। रिबन आपको एक्सेल में भी मिलेगा, पावर पॉइंट में भी मिलेगा एंड एम एस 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 में भी मिलेगा, ये भी आप ध्यान रखें। क्लियर। सो रिबन कितने आ, क्या कितने पार्ट्स होते हैं मेनली रिबन के? एक ऑफिस बटन, ये भी रिबन का पार्ट है, क्विक एक्सेस टूल बार, ये भी रिबन का पार्ट है, और दूसरा जो ये मेन्यू टैब्स हैं ये भी रिबन का पार्ट होते हैं। क्लियर। सो कितने मेन्यू टैब्स प्रेजेंट होते हैं रिबन में, ये क्वेश्चन आपको आ सकता है। टोटल सेवन मेन्यू टैब्स जो है वो प्रेजेंट हैं किसमें, MS Word 2007 में। कितने? सेवन। कौन कौन से? सबसे फर्स्ट कौन सा है, पोजीशन भी पूछ सकते हैं कि सबसे फर्स्ट या बाय डिफ़ॉल्ट कौन होता है, तो आपने ये ध्यान रखना है बाय डिफ़ॉल्ट कौन सा टैब प्रेजेंट होता है, होम टैब। अब होम टैब के अंडर कितने ग्रुप्स हैं कमांड्स के, तो ये भी आपने ध्यान रखना है। Home tab is further divided into five groups. First group is clipboard, दूसरा है फॉन्ट, तीसरा है पैराग्राफ, चौथा है स्टाइल, पांचवा है एडिटिंग। क्लियर। तो क्लिपबोर्ड में कौन कौन सी ऑप्शंस हैं आपके पास? पेंट है यहाँ पे, पेंट के बाद फॉर्मेट है, कट है, कॉपी है, ये सारी चीज़ें हम बाद में डिस्कस करेंगे डिटेल में। दूसरा जो सेकंड टैब है वो है इंसर्ट टैब। तो जैसे आप इंसर्ट पे क्लिक करेंगे, इंसर्ट से रिलेटेड जितनी भी कमांड्स होंगी या उसका जो फॉर्मेटिंग टूल बार होगा वो ओपन हो जाएगा और ये सारी कमांड्स हमें मिलेंगी यहाँ पे। ठीक है, किसी पेज को अगर आपने ब्रेक करना है तो आप पेज कर सकते हैं, तो आपने ध्यान रखना है। और मैं आपको बता रहा हूँ ये क्वेश्चन पेपर में पूछे जाते हैं। तो यहाँ से क्या क्या क्वेश्चन बन सकता है कि बाई डिफ़ॉल्ट कौन सा टैब पहले प्रेजेंट होता है, तो होम जो टैब है वो बाय डिफ़ॉल्ट प्रेजेंट है और उसकी कमांड्स भी यहाँ पे प्रेजेंट होती हैं। ये भी क्वेश्चन आपको पूछा जा सकता है कि home tab is further divided into how many groups, तो इसके फाइव ग्रुप्स होते हैं, clip clipboard, font, paragraph, style and editing. Next is insert. Insert जो है वो सेकंड टैब है और ये फर्दर कितने पार्ट्स में डिवाइड है, page, pages, tables, illustrations, links, head and footer, text and symbols. तो टोटल यहाँ पे कितने हो गए, seven. So uh, insert tab is further divided into seven groups. First group is page, tables, illustrations, links, header and footer, text and symbol. Next है जो थर्ड टैब है that is page layout. Page layout के फर्दर uh, कितने ग्रुप्स हैं, थीम्स है, पेज सेटअप है, पेज बैकग्राउंड है, पैराग्राफ है, अरेंज है। ये सारी चीज़ें जो मैं आपको बता रहा हूँ ये काइंडली आपने नोट कर लेनी है, ये आपको पूछी जाएंगी पेपर में। रेफरेंस है, सो रेफरेंसेस फर्दर कितने पार्ट्स में डिवाइड होता है, कितने ग्रुप्स हैं यहाँ पे कमांड्स के। तो पहला ग्रुप कौन सा है, table of contents, foot footnotes, citations and bibliography, captions, index and table of authorities. तो टोटल इसके कितने हो गए, सिक्स। मेलिंग, मेलिंग में आपको पर्सनली बताऊंगा कि मेल कैसे की जाती है। आजकल सबसे ज़्यादा ऑफिस में जो कंसेप्ट यूज़ किया जाता है वो मेलिंग का यूज़ किया जाता है कि मेल मर्ज बेसिकली हम कैसे करते हैं। हमारे पास दो डिफरेंट डॉक्यूमेंट्स होते हैं, एक में डेटाबेस है और दूसरे में एक प्रॉपर डॉक्यूमेंट है उनको हम कैसे ज्वाइन करेंगे so that multiple number of pages जो है वो एकदम से क्रिएट हो जाएं और विद डिफरेंट एड्रेसेस। तो इसको हम क्या बोलते हैं, मेल मर्ज। ये भी मैं आपको सिखाऊंगा कि मेल मर्ज जो है वो हम कैसे करते हैं। बट अभी आपने फ़िलहाल इतना ध्यान रखना है कि मेलिंग टैब में जो कितने ऑप्शंस या कितने ग्रुप्स कमांड्स के अवेलेबल होते हैं आपके पास, that is create, next है स्टार्ट मेल मर्ज, नेक्स्ट है write and insert field, next है प्रीव्यू रिजल्ट, नेक्स्ट है last one is finish. Clear. इसके बाद रिव्यू टैब है जो किस पोजीशन पर प्रेजेंट है, पोजीशन भी पूछी जा सकती है आपको कि रिव्यू टैब जो है वो किस पोजीशन पर प्रेजेंट होता है। क्लियर। तो रिव्यू टैब जो है वो किस पोजीशन पर प्रेजेंट है, फिफ्थ पोजीशन पर। और इसके फर्दर कितनी कमांड्स हैं, proofing, comments, tracking, changes, compare and protect. तो टोटल कितनी कमांड्स होगी इसकी, one two three four five and six commands जो है वो इसकी होगी। नेक्स्ट जो लास्ट वाला है that is seventh tab जो है uh, उसमें फर्दर ग्रुप्स कितने हैं, डॉक्यूमेंट व्यू है, शो एंड हाइड है, जूम है, विंडो है, मैक्रोज हैं। मैक्रोज का कंसेप्ट भी ज़्यादा यूज़ किया जाता है, तो मैं आपको जिस दिन मेल मर्ज का कंसेप्ट बताऊंगा उसी दिन मैं आपको मैक्रोज भी बताऊंगा कि मैक्रोज को हम लोग जो है वो कैसे यूज़ करते हैं और क्या बेसिक कंसेप्ट होता है और कैसे हेल्पफुल होता है macros for creating documents easily. Clear. तो व्यू के कितने ऑप्शंस हो गए आपके पास फर्दर, कितने ग्रुप्स में डिवाइड है, one two three four and five. Clear. So कई बार क्वेश्चन ऐसा आ जाता है कि व्यू, व्यू की आपको कोई चार ऑप्शंस दे देंगे कि ये इसकी फर्दर कमांड्स हैं, उनमें से एक जो है वो उसकी कमांड नहीं होगी, तो आपको ये आइडेंटिफाई करना है और ऐसे क्वेश्चन जो है वो पेपर में आते हैं, तो आपने ध्यान रखना है। क्लियर जी। दूसरी चीज़ ये होगी बात टैब्स की। तो रिबन के मेनली मैंने आपको तीन कंपोनेंट्स बताया, आपने ध्यान रखना है। Ribbon is further divided into three components. First है ऑफिस बटन, दूसरा है क्विक एक्सेस टूल बार और तीसरा जो है वो ये इसके टैब्स हैं। और कितने टैब्स होते हैं total, seven tabs. By default कौन प्रेजेंट होता है, होम। और किसके आ, किस टाइटल बार के नीचे जो बार प्रेजेंट होती है उसी को हम क्या बोलते हैं यहाँ पे रिबन बार बोला जाता है या मेन्यू टैब उसको हम बोल सकते हैं। क्लियर। ये जितना भी स्पेस जहाँ पे हम कुछ टाइपिंग करते हैं, ये मैंने मान लीजिए कुछ टाइप कर रहा हूँ यहाँ पे, तो ये सारा का सारा क्या है आपके पास वर्क स्पेस एरिया होता है जिसमें हम कुछ कंटेंट को टाइपिंग करते हैं। रूलर है, रूलर ये जो है वो that is horizontal ruler है, ये जो है वो वर्टिकल रूलर है। हॉरिजॉन्टल रूलर में आप ये डिसाइड करते हैं कि कंटेंट आपने कहाँ से शो करना है, कि इसको आप ड्रैग करो तो आपका welcome जो है वो बिल्कुल कॉर्नर से, मार्जिन मार्जिन पेज का मार्जिन जो है वो आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। ये हॉरिजॉन्टली करेंगे और अगर वर्टिकली करना तो आपको यहाँ से करना है, तो वर्टिकली वर्टिकली करना हो तो आप वर्टिकल रूलर जो है वो यूज़ कर सकते हैं। तो कई बार ये भी क्वेश्चन आ जाता है कि कितने टाइप के रूलर हमारे पास प्रेजेंट होते हैं, तो there are only two type of ruler present in MS Word. First कौन सा है, फर्स्ट है हमारे पास हॉरिजॉन्टल और दूसरा कौन सा होता है वर्टिकल। एक यहाँ से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अब आते हैं, ये टॉप का हमने डिस्कस कर लिया, अब आइए बॉटम में।
ये जो बार आपको दिख रही है this is known as status bar. तो कई बार ये क्वेश्चन पूछ लेते हैं कि स्टेटस बार कहाँ पे प्रेजेंट होती है, तो ध्यान रखना है पेज की बिल्कुल बॉटम में कौन सी बार प्रेजेंट होती है, स्टेटस बार प्रेजेंट होती है। यहाँ पे कौन पेज आ रहा है कि किस पेज पर आप करंटली काम कर रहे हैं, किस वर्ड पर आप काम कर रहे हैं, और यहाँ पे नो प्रूफिंग एरर्स का भी कंटेंट जो वो शो हो रहा है। दूसरे यहाँ पे लेआउट्स हैं आपके पास कि कितने लेआउट्स हैं आपके पास, पाँच लेआउट्स हैं। प्रिंट लेआउट है, फुल स्क्रीन रीडिंग लेआउट है, वेब लेआउट है, नेक्स्ट है आउटलाइन, नेक्स्ट है ड्राफ्ट। और सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कि ये जो जूमिंग है आपके पास, डॉक्यूमेंट को जूम करना कम या ज़्यादा, तो इसमें क्या क्या ऑप्शंस अवेलेबल होते हैं, तो ध्यान रखना है जो मिनिमम जूम हमारे पास अवेलेबल होता है दैट इज़ दस परसेंट, टेन परसेंट का, और जो मैक्सिमम हमारे पास जूम प्रेजेंट होता है वो है फाइव हंड्रेड परसेंट का। तो ये क्वेश्चन मैंने कई बार देखा है जो पेपर में पूछा जाता है। सो ये सारी चीज़ें हम फर्दर और डिटेल में करेंगे, अभी तक के लिए इतना ही। और ये जो मैंने आपको हर मेन्यू टैब की ऑप्शंस को डिवाइड किया है, उनको फर्दर ग्रुप्स बनाए हैं, इनको आपने काइंडली नोट कर लेना है और याद कर लेना है कि कौन सी ऑप्शन कहाँ पे अवेलेबल होती है, क्योंकि ये कई बार जो है वो आपको पूछी जाती हैं। बाकी हम इन्हीं टॉपिक्स को फिर से करेंगे, तो टिल देन आप ये कमांड्स जो है वो नोट कर लीजिए। थैंक यू, जय हिंद।